नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है ऑनलाइन Shorthand कोर्स की सीरीज में, जिसमें आपको 20 चैप्टर प्रोवाइड कर चुका हूं पहले, और पूरी उम्मीद यही है आप लोगों से कि आपने उसे ईमानदारी से अच्छे से प्रैक्टिस कर ली होगी। दोस्तों, अगर आप डेली वीडियोस देख रहे हैं तो आपको एक चीज हमेशा मैं कहता आया हूं कि अगर आपने पहला चैप्टर अच्छे से कर लिया है तभी आप आगे बढ़िए, अदरवाइज आगे बढ़ने की जरूरत नहीं है। वीडियो को बार बार देखिए, पॉज करके देखिए, समझिए क्या कहा गया है, तभी आगे बढ़िए, अदरवाइज फायदा नहीं होगा। आप चाहे कितनी भी Shorthand कर लें, आपको कल को दिक्कत आएगी आएगी, फिर आप बोलेंगे बेसिक्स अच्छे से नहीं पढ़े। बेसिक्स अच्छे से नहीं पढ़े वो तभी आप कहोगे जब आप, आपने मेहनत नहीं की होगी। आपको जो जो पॉइंट्स हैं वो इजीली आपको जो मैं बता रहा हूं तो आप क्यों नहीं प्रैक्टिस करते। बहुत से बच्चे बोलते हैं सर मैंने चैप्टर कंप्लीट कर लिए ऑलमोस्ट, यानी कि बीसवां चैप्टर है तो बोलते हैं सर हमने बीस के बीस चैप्टर कर लिए। अब मैं कहता हूं बीस चैप्टर कैसे आपने बीस दिन में कर लिए? एक दिन में जहां तक मेरा एक्सपीरियंस कहता है, जितने वर्ड्स मैं आपको प्रैक्टिस करने के लिए कहता हूं उसमें अगर आप दस दस बारह बारह घंटे प्रैक्टिस करते हो तभी वो सक्सेसफुल होगा, अदरवाइज वो पॉसिबल ही नहीं है। तो अगर आप दस घंटे बारह घंटे उन सारे वर्ड्स को लिख के अच्छे से प्रैक्टिस कर रहे हो तो, तो वेल एंड गुड है यार, आप लोगों को नतमस्तक है। लेकिन अगर आप ऐसा नहीं कर रहे हैं और आप बस ऊपर ऊपर से निकल के आगे कह रहे हैं हाँ ठीक है ठीक है, बस एक बार Shorthand तक पहुंच जाए हम लोग Dictation पे फिर देख लेंगे, तो आप बहुत बड़ी भूल कर रहे हैं। या मैं आपको चैप्टर शुरू करने से पहले सिर्फ इसीलिए बोल रहा हूं क्योंकि फायदा नहीं होगा मेरे पढ़ाने का कुछ भी। अब चाहे आप इसे प्रवचन कह लो चाहे कुछ कह लो, ये मेरी एडवाइस है आप लोगों के लिए। मेरा सारा एफर्ट्स वेस्ट हो जाएंगे। देखो ये वीडियोस तो यूट्यूब पे पड़े रहेंगे, जब तक यूट्यूब रहेगा तब तक ये वीडियोस पड़ी रहेंगी, आने वाले बच्चे भी इससे फायदा उठाएंगे। हो सकता है कि ये वीडियो मैं आज 2020 में अपलोड कर रहा हूं, शायद मैं ये चीज अभी इसलिए कह रहा हूं, हो सकता है आप 2025 में 2030 में इस वीडियो को देख रहे हो, तब भी मैं सेम ही चीज कहूंगा आपको कि प्रैक्टिस करना बहुत ज्यादा जरूरी है। प्रैक्टिस अगर आप नहीं करेंगे एक एक वर्ड की रूल को समझ के, तो आप Shorthand में कभी अपनी आउटलाइंस खुद से बना ही नहीं पाएंगे। तो आइए दोस्तों देखते हैं इस चैप्टर में क्या क्या है। ये है वाल इंडिकेशन। वाल इंडिकेशन क्या है, कुछ भी एक्स्ट्रा पढ़ने की जरूरत नहीं है, आपने कर रखा है। बस ये क्योंकि एक चैप्टर है बीच में तो आपको मैं रिमाइंड कराने के लिए इसे लेके आया हूं। देखिए जब इनिशियल वावल होता है तो हम पूरा स्ट्रोक बनाते हैं, उसकी ब्रीफेस्ट फॉर्म बनाते हैं। ये इस पॉइंट में मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। अस्लीप, स्लीप से पहले ए आया है इसलिए मैंने उसका पूरा स्ट्रोक बनाया है, ये देखिए इस तरीके से। लेकिन अगर पहले वाल ना आता तो देखिए स्लीप किस तरीके से आएगा, पहले नहीं आ रहा ना कोई वाल साउंड, स्लीप, तो इसलिए इसे इस तरीके से बनाया, शॉर्ट कर सकते हैं। अब एज्यूम, ये देखिए पहले वावल आ रहा है इसलिए पूरा स्ट्रोक बनाया, सम क्योंकि वाल नहीं है। अराइव्स, पहले वाला आ रहा है इसलिए पूरा बना। रेव्स, कोई वाल नहीं है, रे, वी का हुक और एस। बताया था मैंने अलग अलग दिखना जरूरी है। इतना आपको समझ में आ गया, रिमाइंड हो रहा है बेसिकली, ये नया कुछ नहीं है आपके लिए इसमें, ठीक है। अब देखिए, इफ फॉलोड बाय वाल, अगर बाद में वाल आ जाए तो क्या होता है, जैसे लेस एल एस का सर्कल, लेकिन अगर लेजी हो गया लेसी तो इसमें देखिए एल फिर एस ई के लिए हमने पूरा बनाया, हमें पूरा बनाना पड़ा, ठीक है। यानी कि अगर स्ट्रोक के लास्ट में वाल आ जाए तो हमें पूरा स्ट्रोक बनाना पड़ता है। ऑनेस्ट एस टी बताया था फिफ्टी परसेंट लेते हैं, और अगर एस टी आर होता तो यहां तक ले लेते हैं। ऑनेस्टी में क्या होगा, क्योंकि ई का बाल आ रहा है इसलिए पूरा हमने टी बनाया। पेन कोई दिक्कत नहीं क्योंकि लास्ट में हमारे पास कोई वाल नहीं लगा है, लेकिन पेनी में लगाया इसलिए हमें पूरा बनाना पड़ेगा। समझ में आ गया दोस्तों, चैप्टर खत्म। अब आप सोच रहे होंगे ये तो मजा आ गया यार, चैप्टर खत्म हो गया। तो कुछ ज्यादा खास था ही नहीं चैप्टर में समझने के लिए। आप बस इसे ऐसा नहीं है स्किप करना है, एक्सरसाइज आपको सारी करनी है, ये समझ लीजिए। इनमें आपको मैं एक छूट दे देता हूं कि आपको एक्सरसाइज नंबर 82 कंप्लीट करनी है इसमें, ठीक है। रिविजनरी इसमें दी गई है, रिविजनरी नंबर ये है बी, तो ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मैंने पहले भी बोला था पूरे जितने चैप्टर्स आपने अब तक पढ़ लिए हैं उन सबका ये सार है, ठीक है। आपकी पूरे जितने चैप्टर आपने पढ़े हैं उसकी प्रैक्टिस का ये एक माध्यम होगा। रिविजनरी आपको बार बार करनी है, पांच बार इसको लिखना है और पांचों बार रीड करना है अपनी मर्जी से। उसको कोई भी अगर आपको डिक्टेट कर देता है घर में तो उससे बुलवा लीजिए, अदरवाइज खुद से आप इसकी सिर्फ प्रैक्टिस कर लीजिए, काफी रहेगा। करनी आपने जरूरी है रिविजनरी। दूसरा पड़ाव, पड़ाव आपने आज पार कर लिया है रिविजनरी करके, सो मुबारक हो। अगर आप यहां तक पहुंचे हैं तो आप बहुत अच्छे से Shorthand को करने की कोशिश कर रहे हैं, उसमें आपकी रुचि है। अगर आप यहां तक नहीं पहुंचे हैं, यानी कि अगर आपने सीधा बीच में सब कुछ छोड़ के सीधा यहां पर पहुंच चुके हैं, तो फिर समझ लीजिए कोई फायदा नहीं पढ़ने का। ठीक है दोस्तों, चैप्टर इसी के साथ खत्म हो रहा है। ज्यादा मैं इतना खींचतान इसमें करूंगा नहीं कि आपको खींच खींच के पंद्रह मिनट बीस मिनट की वीडियो बना दूं, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। वीडियो यहां पर खत्म हो रही है। आपसे मुलाकात करूंगा मैं अगले चैप्टर में। तब तक के लिए आप इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और फैला दो यार, वीडियो को फैला दो, ठीक है, शेयर कर दो। आपसे मुलाकात करूंगा अगली क्लास में अगले चैप्टर के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।